नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन उप्पल और आप देख रहे हैं सेहत और लाइफ। दोस्तों, बहुत से लोगों ने फ्री रेडिकल्स के बारे में सुना होगा कि फ्री रेडिकल्स हमारे लिए अच्छे नहीं होते और हमारे शरीर में बीमारियां पैदा करते हैं। लेकिन फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं और हमारे शरीर में किस प्रकार से बीमारी पैदा करते हैं, इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको फ्री रेडिकल्स के बारे में जानकारी दे रहा हूं कि फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं, कैसे बनते हैं और हमारे लिए क्यों अच्छे नहीं होते और फ्री रेडिकल से छुटकारा पाने के लिए एंटीऑक्सीडेंट्स किस प्रकार से हमारी सहायता करते हैं। फ्री रेडिकल्स अनस्टेबल एटम्स होते हैं, या यूं कहें कि जो एटम्स अनस्टेबल हो जाते हैं उन्हें फ्री रेडिकल्स कहा जाता है। इसे मैं थोड़ा सिंपल तरीके से आपको समझाता हूँ। जो एटम्स होते हैं उनके बीच में एक न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के बाहर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते हैं। यह इलेक्ट्रॉन्स जिन घेरों में घूमते हैं उन्हें शेल्स कहा जाता है। हर शेल में अलग संख्या में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और यह इलेक्ट्रॉन्स पेयर्स में होते हैं, यानी जोड़ों में होते हैं। अगर किसी शेल में कोई अनपेयर इलेक्ट्रॉन है, यानी जोड़े में कोई इलेक्ट्रॉन कम है, तो यह एटम एक फ्री रेडिकल बन जाता है और यह एटम या फ्री रेडिकल दूसरे एटम्स के साथ बहुत जल्दी प्रतिक्रिया करता है और दूसरे एटम से इलेक्ट्रॉन लेकर अपना इलेक्ट्रॉन पूरा करने की कोशिश करता है, जिससे बॉडी के हेल्दी सेल्स को नुकसान होता है और शरीर में बीमारियां पैदा होती हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स क्या करते हैं कि वह अपना एक इलेक्ट्रॉन इस फ्री रेडिकल को दे देते हैं और इलेक्ट्रॉन मिलने के बाद इस फ्री रेडिकल के इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो जाते हैं और फिर यह एटम एक फ्री रेडिकल नहीं रहता और एक हेल्दी एटम बन जाता है, यानी एक नॉर्मल एटम बन जाता है और हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। और सबसे खास बात यह है कि अपना इलेक्ट्रॉन देने के बावजूद एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल नहीं बनता। इस प्रकार एंटीऑक्सीडेंट्स हमें फ्री रेडिकल से बचाते हैं और फ्री रेडिकल से होने वाली बीमारियों से हमारी रक्षा करते हैं। फ्री रेडिकल्स हमारे शरीर में नेचुरली ही बनते हैं, यानी प्राकृतिक तौर पर ही बनते हैं, लेकिन हमारी जीवन शैली फ्री रेडिकल्स के बनने के इस प्रोसेस को तेज कर सकती है। जिन कारणों की वजह से शरीर में फ्री रेडिकल्स का उत्पादन तेज हो सकता है, वह कारण इस प्रकार है, जैसे केमिकल्स के संपर्क में आना, जैसे वायु प्रदूषण और कीटनाशक दवाएं, अल्कोहल का सेवन करना, धूम्रपान करना और तला हुआ भोजन खाना। इन मुख्य कारणों की वजह से शरीर में फ्री रेडिकल्स का उत्पादन बढ़ सकता है। फ्री रेडिकल्स की वजह से ही हम बूढ़े होते हैं, क्योंकि फ्री रेडिकल्स हमारे शरीर के सेल्स को नुकसान पहुंचाते हैं और जैसे जैसे हम बूढ़े होते जाते हैं, हमारा शरीर फ्री रेडिकल से लड़ने की अपनी ताकत को खोता रहता है, जिसकी वजह से और ज़्यादा फ्री रेडिकल्स बनते हैं और हमारे सेल्स को और ज़्यादा नुकसान होता है और इसकी वजह से हम लगातार बूढ़े होते रहते हैं। फ्री रेडिकल्स की वजह से हमें बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जैसे कि cardiovascular disease, rheumatoid arthritis, cancer, आंखों में मोतिया और नज़र कम होना, अल्जाइमर्स डिजीज़, उम्र से संबंधित बदलाव जैसे कि झुर्रियाँ, बाल सफ़ेद होना, बाल झड़ना, डायबिटीज़ और पार्किंसंस डिजीज़।
जैसा कि मैंने पहले बताया कि एंटीऑक्सीडेंट्स फ्री रेडिकल से लड़ते हैं। बहुत सारे केमिकल्स हैं जो एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह काम करते हैं, जैसे कि vitamin C, vitamin E, beta carotene और फाइटोएस्ट्रोजेंस। बहुत सारे खाद्य पदार्थों में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जैसे खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है, गाजर में बीटा कैरोटीन पाया जाता है और सोयाबीन में फाइटोएस्ट्रोजेंस पाए जाते हैं। अगर आप फ्री रेडिकल से बचना चाहते हैं तो प्रदूषण से अपने आप को बचाइए, धूम्रपान और अल्कोहल का सेवन बंद कर दीजिए और तला हुआ भोजन खाना बहुत कम कर दीजिए और खूब सारे फल और सब्जियां खाइए, क्योंकि इनमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए और अगर अच्छा नहीं लगा है तो ये भी बताइए कि क्यों अच्छा नहीं लगा है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।